करीब 7 साल पहले जंतर मंतर और रामलीला मैदान से तातकालिं कॉंग्रिस सरकार के खिलाब आरपार की लड़ाई में देश व्यापी आंदोलन के आगे सरकार को जिकुना पड़ा। इस एथिहासिक आंदोलन ने किसी की सरकार गिरी तो किसी ने सरकार बनाना। महराष्ट के एक छोटे से गाउं से निकले अन्ना हजारे को हिंदुस्तान ने संत महात्मा की सुड़ी मिला दिया विश्व ने नया गाधी मानने लगा लेकिन फिर धीरे धीरे उनकी भी महत्तु कांक्षा जग जाहिर होने लगी राजनिती के मंचपर ना आनी की सपत को तोड़ते हुए ममता बैनर जी की दिल्ली रेली में जाकर पब्लिक के नाने पर मंचपर ना आकर अपनी ही प्रजियत करवाडा ले और चार साल खामोश रहने के बाद जग चारों तरफ से मोधी सरकार पर कीर छोड़े जा रहे थे अन्ना जी ने भी फिर से लाइन लाइट में आने के लिए सरकार की खिलाप अंशन शुरू कर दिया पर शायद अंदाजा था सुपर फ्लॉप का इसलिए इस बार दिल्ली म मुंबई छोड़ कर अपने गाउं राणे गंड सिद्धी की डगरी पकड़ी यहां पर भी प्रापर मीडिया हाइप न मिलने पर सीधे सीधे प्रधान मंत्री को धंकी दे डाली कि अगर मुझे कुछ होता है तो जिम्मेदार पंत प्रधान होगा और तो और अइंसा के पत प्राइसे बहुत समाजदार हो गई है याद रखिये काट की हांडी एक बार चड़ती है बार बार नहीं